समंदर में लुडखने को तयार एक बोल्डर ब्रिटेन में ससक्स के तट से करीब 45 किलोमीटर दूर समंदर में बड़े-बड़े बोल्डर गिरा जा रहे हैं परियावरन संगठन Greenpeace UK समंदर में 60 जगे चुनने के बाद ही वहां बोल्डर कहे जाने वाले बड़े-बड़े पत्थर भर रहा है फ्रांस और ब्रिटेन के बीच मौझूद अट्लांटिक महसागर के सकरे रास्ते को इंग्लिश चैनल कहा जाता है परियावरन संगठन के मुताबिक संगरक्षित इलाका घोशित होने के बावजूद ट्रॉलर यहां समंदर की खाक चान कर मचली पकड़ रहे है ट्रॉलरों के ऐसे जाल समंदर की गहराई में मौझूद हर जीव को कैद कर लेते हैं समंदर अगर कम गहरा हो तो यह जाल धरातन को कुचलते हुए वहां के एको सिस्टम को उजाड़ देते हैं ऐसी बॉटम ड्रैगिंग को रोकने के लिए 2016 में इंगलिस चैनल के एक बड़े हिस्से को संगरख्षित इलाका घोशित कर दिया गया लेकिन ग्रीन पीस का कहना है कि ओद्यों के इस तर पर मचली पकड़ने वाले मान नहीं रहे हैं इसलिए समंदर में 88 स्क्वेर किलूमेटर के दायरे में बोल्डर भरने के लिए दो जहाजों की मदद ली गई ये बड़े बड़े पत्थर ट्रॉलरों के जाल को उलजा देंगे इन बोल्डरों में उलजते ही नेट को काटना पड़ेगा इसके अलावा ये पत्थर समुदरी जीवों को छूपने की जगए भी देंगे हम भारी नुकसान पहुंचाने वारी फिशिंग को रोकने समुदर तल और वहां के शांदार जीवों को बचाने के लिए बोल्डर गिरा रहे हैं अंदादुन्द फिशिंग से कई समुदरी जीवों को पनपने का मौका ही नहीं मिल पाता यही कारण है कि दुनिया में कई जली इलाकों को संगरक्षित खोशित किया गया है कोशिश है कि वहां जली जीव सुकून से प्रजनन करें और सुरक्षित रहें लेकिन अगर उन्हें इसका मौका ही नहीं मिलेगा तो इसका असर पूरे इको सिस्टम पर पड़ेगा जिसमें हमारे जैसे बेवकूफ होमो सेपियन्स भी शामिल है